हाइज फ्रेंज आज पार्सल में एक स्टोन से स्टार्ट कर रही हूँ और मुझे इस स्टोन को बड़े वाले पार्सल में डालना है तो मुझे श्रिफ इसके उपर वाला लेयर थोड़ा सा किरकिरा लगा था तो मैं इसको चेक करने के लिए डाल रहे हूँ कि ये किरकिरा है या नहीं तो ये आप भी देख लीजिए उपर में ये जो लेयर है ये किरकिरा है या नहीं थोड़ा सा येलो लेयर्स में है हमने बहुत सारे वीडियो में कहा है कि yellow layer बहुत ही soft होता है और इनको soft चाहिए लेकिन pure white में मैंने जितना हो सके पूरा stock white में दिया है और ये layer मुझे थोड़ा किरकिरा लग रहा था दिखने में अभी देखिए मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपको जितना हो सके अच्छे से देख के दूँ ये देखिए layer मैंने पूरा हटा दिया है अगर किरकिरा रहा भी तो ये निकल गया इसको पानी में डुबोने की जरुरत भी नहीं पड़ा और इसका softness हम देखते हैं चेक करके ये देखिए एकदम soft है soft stock में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा हमारी यहाप पे क्योंकि हम पूरा soft stock देते हैं यहाप देखिए 4 kg और एक 5 kg तोटल 5 kg का parcel है जिसमें उन्होंने white stone लिया है ये देखिए white stone उनका white stone थोड़ा सा उन्होंने कहा है कि मुझे pure white चाहिए अभी क्या है natural stones है बहुत मुझे यह चेंज करना पड़ेगा मैं चेंज करके दिखाते हूं कि उनको इस तरह से mix color नहीं चाहिए तो हम यह हटा देंगे हटाने के बाद finally हम उनको दिखाएंगे लेकिन यह किरकिरा नहीं है मैं आपको दिखा दूँ यह मैंने अभी देखा यह एकदम powder जैसा soft है multi color का जो स्टोन होता है यह भी सब बहुत सरे लोगों को पसंद आता है तो मैं इसको हटाके ना इसमें थोड़ा triangle डाल दीती हूं तो वजन हो जाएगा तो मैंने यहां पे कुछ चेंज कर दिया है मैंने थोड़ा triangle भी big size में डाल दिया है यह soft बाला stock है फिर मैं इसका वजन दे भी parcel दिखाऊं उसका stock भी थोड़ा दिखा दू जैसे यहां पे है white broken यह भी उनको soft में चाहिए क्या होता है हमारा जब parcel packing होता है तब हम पूरा stock निकाल के packing करके उसके बाद उसको फिर से pack करके रखना पड़ता है तो बाद में photo मांगते है यह सब हमें देने में दिक्कत ह होती है आपको दिखा दूगई कैसे रखते हैं तो इसलिए मैं अभी यह जो broken दिखा रही हूं stone दिखा रही हूं इसका takeaways को चलिए दिखाते हैं यह देखिए यह आपकर snow पूरा stock रखा है और यह सतों सभी यहां से निकाला broken तो मैं इसका बाद रखी ऑर इसमें क्या होता कुछ मल्टी कलर होता है कुछ प्योर वाइट होता है इसके उपर इतना पाउडर लगा होता है कि हमें समझ में नहीं आता है कि यह प्योर वाइट है या मल्टी कलर है तो हम पानी में डालने के बाद हमें दिखा देता है कि हाँ यह सॉप्ट प्योर वाइट है यह कैसा है यह ऑर इसको बनों भी करना पड़ी हमारा पूरा स्टॉप्क देखिए इस तरह से रखते हैं उसके बाद हम इसको ढग देते हैं। यह जो स्टॉप्क है यह दोनों मैंने मल्ती कलर में ही लिया है। यह बाहर से देख की पता चल रहा है। तो इसको पानी में डाल दिया है और ये देखिए white broken कितना soft है मैं आपको तोर के दिखाती हूँ इसका बहुत सारा order हाता है और ये तुरंट तुरंट निकल जाता है पूरा soft में है तो इसको पानी में डाल दिया है friends और मैं आपको time दिखा दू अब भी 10 बच के साड़े 10 बच चुके है तो ये parcel हम आपको ये packing होते होते दिखा देंगे और यहाँ पे है 2 kg Kolkata clay pot एकदम soft इसका stock का टेस्ट भी मैं करवा दूँगी ये है 2 kg Kolkata clay pot उसके साथ saucer ये पूरा stock उन्होंने soft में लिया है आप देख सकते हैं इसमें little smokey भी है सबी कुछ बहुत soft ह और यह देखी यह अंदर से पका हुआ है और यह हमारे Kolkata से बहुत ज्यादा दूर नहीं है फिर भी यह online जा रहा है क्योंकि यह cash on delivery करने में इनका थोड़ा ज्यादा चला जाएगा क्योंकि cash on delivery के खर्चे ज्यादा आता है तो चली मैं इसका जो और इसके साथ इनका एक sauc इस में इसका भी टॉक दिखाऊंगी इसका भी टॉक दिखाऊंगी और यहां पर देखेए यह जो श्क्रेट मैंने डाल के रखा था यह धीरे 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 थीरे साब निकल रहा है और चली मैं आपको इसका स्टॉक दिखाते हूं यह देखे हैं मैंने खोल लिया है यह है कलकता का स्टॉप लिटल स्मूखी वाला इसमें नोन स्मूखी उटिल स्टॉप सब ख़र और यह फिर से बंडा है कि इसे बहुत ज्यादा ओरर आ रहा है और मैंने जो सौसर दिखा है मैं आपको बता दू यह वाला सौसर बहुत ही स्टॉक है देखिए अंदर से थोड़ा सा पका होगा लेकिन मेल्टेट वाला स्टॉक और कुछ स्टॉक स्मोकी में है लेकिन वो थोड़ा कच्चा-कच्चा है और ये स्टॉक देख लीजिए ये कलकता में किसी ने पूछा था तो मैं उनके लिए बना रही हूं सभिना जी आप देख लीजिए क्योंकि ये स्टॉक पोस्ट से डालेंगे तो कुछ भी नहीं बचेगा उनको हम प्राइवेट कुरियर से ही भेजते हैं कलकता में हैं इसलिए तो ये हैं आपका स्टॉक ठीक है ये ये स्टॉक बनाने में आप लोगों को लगता है एक मिट्टी का बर देखेंगे मैं दिखाती हूँ पहले मैं स्लेट को उटार लो ये देखिए अब भी घड़ी में पूने 11 बच चुके है तो आपका टाइम हुआ दस मिनिट के उपर ये पानी में रहा है ये देखिए दस मिनिट में मैंने इसको मल्टी कलर में ही लिया था और देखिए कितना सॉप्ट है इसमें से यलो कलर ऐसे ये नैचरल स्टॉन से देखिए कितना सॉप्ट है क美味 कि ग्रिटी नहीं है ये एक रम तशही है करीटी नहीं है कि इसके ऊपर कर देखि़ कैसे चैजिते हो जाता है ड़ी फीतना सोफट रफ़ पूरा पीस में आपको तोर के दिखा देती हूँ यह देखिए यह तो इससे सॉप्ट क्या होगा और यह हम इसी पानी में डाल देते हैं कुछ पुरा मत मानिये क्योंकि अभी पानी लेने जाएंगे तो विडियो लंबा होचाएगा रुखना पड़ेगा राक हो चुकी है ना हमें पार्सल तुरन तुरन दिखाना है यह देखिए यह सॉसर है इसको बैने आपके सामनी पानी में डालके ही उथा लिया यह देखिए कितना सॉप्ट है यह आपको एक एक केजी 230 रुपीज में मिल रहा है विडाउट बाबल्स लेकिन जिनोंने मुझे और किया है कलकत्ता में है फाइफ केजी मैंने उनको 700 बताया है तो अगर किसी को पोस्ट से चाहिए तो 700 में मिलेगा विडाउट बाबल्स लेकिन आपने देख लिया है वहापे फाइ बहुत अच्छा स्टॉक है 5 kg 700 में मिलेगा यह इतना महेंगा होता है कि इसको जराने का टाइम बहुत जादा होता है सबको लगता है कम पका हुआ है यह तो तुरंत हो जाता है नहीं इसमें एक प्रोसेस होता है इसको सुखाना बहुत अच्छे से पड़ता है उसके बाद होता है कभी तभी हमसे गलती होने के बाद क्या होता है वह बहुत ज्यादा पक जाता है तो हाट बन जाता है तो इसलिए इसको पकाने के लिए इसको तरीकी के लिए इसका थोड़ा महेंगा पड़ता है और स्लेट आइटेम आप लोग देख लीजिए मैं अभी से कोशिश करूंगी पारसल जितना होगा दिखा होंगी फ्रेंस पासल हमारा हर रोज रहता है बोहत रहता आपSन टो फोटो नहीं है आप वीडियो देखिए वह समझते हैं मैं घमन से बोल रहे हूं ऐसा कुछ भी नहीं यह सिधा बात है यह जो स्टॉक आप देख रहे हैं आधा बॉक्स है दो तीन और निकलेगा वह खतम हो जागा मुझे फिर से दूसरा मेरे पास रहता है मुझे जूसरा स् दिखाऊंगे